So hello guys welcome back मुझे बोलो यार, मैं आया हूँ एक हफ़्ते की छुट्टियों के बाद। या I know मैं एक हफ़्ते से गायब था। हाँ थोड़ा सा बिज़ी चल रहा था, इसलिए यूट्यूब पर ज़्यादा मैं एक्टिव नहीं रह पाया। बट हाँ इंस्टाग्राम पर मैं ज़रूर से एक्टिव था सो आप लोग मुझे वहाँ पर फॉलो कर सकते हो। रोहन फॉर यू के नाम से मेरा यूज़र नेम है और यहाँ पर आपको स्क्रीन के ऊपर मेरा यूज़र नेम मिल जाएगा भाई लोग। जल्दी से जाके फॉलो कर लो। और यार भाई लोग से मुझे याद आया कि ये पिछले कुछ एक दो हफ्तों में मोबाइल इंडस्ट्री के सबसे फ़ेमस भाई और सबसे बड़े दुश्मन जिन्होंने अपने यार स्मार्टफोन्स एक साथ लॉन्च कर दिए, यानी कि ओप्पो एंड वीवो। इनका यार मतलब सिस्टम कुछ ऐसे चलता था कि चार महीने ये एक ओप्पो का स्मार्टफ़ोन ऊपर रखते थे, फिर अगले चार महीने उसे शांत कर देते थे एंड वीवो का एक स्मार्टफ़ोन ऊपर आ जाता था। बट अभी यार रिसेंटली कुछ टाइम से अपने स्मार्टफोन्स एक साथ ही लॉन्च कर रहे हैं और इस बार तो सेम प्राइसिंग के ऊपर सेम ही इन्होंने स्मार्टफोन्स लॉन्च कर दिए हैं। ओप्पो की तरफ़ से यार आया है Oppo A fifty eight four G and Vivo की तरफ़ से आया है vivo Y twenty seven four G. जी हाँ गाइज़, दोनों स्मार्टफ़ोन फोर जी हैं एंड दोनों का प्राइस पॉइंट पंद्रह हज़ार रुपये है। जी हाँ, चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार। और यार मैंने जो एक चीज़ नोट की है कि ऑफलाइन मार्केट में इन दोनों कंपनीज का काफ़ी दबदबा है। और यार इनका जो ए एस पी है, मतलब एवरेज सेलिंग प्राइस, वो भी इनका यही पंद्रह हज़ार के नियर अबाउट का है। यानी कि ऑफलाइन मार्केट में इस प्राइस पॉइंट के ऊपर ये स्मार्टफोन्स काफ़ी डोमिनेट करते हैं। तो मैंने सोचा यार कि हमारे जो ऑफलाइन कंज्यूमर्स हैं उनके साथ यार यहाँ पर हम गलत नहीं होने देंगे और इन दोनों नए स्मार्टफोन्स पर हम एक वीडियो भी बना लेंगे जिसमें हम बात करेंगे इन दोनों फोन्स के बारे में एंड साथ में कंपैरिजन भी हो जाएगा। सो इसीलिए ये वीडियो लेके मैं आप लोगों के लिए हाजिर हो चुका हूं, जिसमें हम यार कंपेयर करने वाले हैं वीवो की तरफ से Y27 and Oppo की तरफ से A58। Same price point, दोनों फोर जी स्मार्टफोन्स, बट दोनों में से लेना कौन सा है, कौन सा नहीं लेना है, जो लेना है क्यों लेना है, जो नहीं लेना है वो क्यों नहीं लेना है, सारी बातों पर डिस्कस करेंगे आज की इस वीडियो में। एक एक करके दोनों की स्पेसिफिकेशन एंड कंपैरिजन करते रहेंगे एंड एंड में एक कंक्लूजन भी आपको देंगे। सर जल्दी से वीडियो को कर लेते हैं शुरू एंड शुरू करेंगे यार यहाँ पर दोनों की डिजाइन एंड बिल्ड के साथ। सबसे पहले आप Oppo A58 यहाँ पर देख सकते हो, जिसका यार बैक डिजाइन मतलब काफी कॉमन हो चुका है यार। दस हजार में भी वही डिजाइन, तीस हजार में भी वही डिजाइन, पंद्रह हजार में भी वही डिजाइन। सो डिजाइन यार मुझे इसका थोड़ा सो सो लगा। उसके अलावा प्लास्टिक की बैक रहेगी, प्लास्टिक का फ्रेम रहने वाला है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर आ जाएगा, type C charging port, three point five M M headphone jack and dual stereo speaker का भी सपोर्ट आपको ओप्पो के फोन में देखने को मिलने वाला है। बात करते हैं यार वीवो की। सो वीवो का भी डिज़ाइन देखने में थोड़ा सा वैसा ही है जैसा इनका वाई सिक्सटीन आया था, वाई हंड्रेड आया था, वैसा ही डिज़ाइन यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है। बट वीवो में जो आपको एक ब्लैक कलर देखने को मिलता है, इस पर जो एक गोल्डन सर्कल्स आपको देखने को मिलता है, वो देखने में यार मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगे। सो डिज़ाइन में अगर मुझे चूज़ करना हो तो मैं यहाँ पर वाई ट्वेंटी सेवन को चूज़ करूंगा। उसके अलावा type C charging port, three point five M M headphone jack, triple card slot आपको दोनों फोन्स में ही देखने को मिलने वाला है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें भी रहेगा एंड फेस अनलॉक भी आपको दोनों फोन्स में देखने को मिल जाएगा। बट वीवो में यहाँ पर आपको सिंगल स्पीकर ही मिलने वाला है। सो ओप्पो में ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर हो गया, वीवो में आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलने वाला है। बाकी ये दोनों फोन I P fifty four की रेटिंग के साथ आते हैं।
सो, यहाँ पर इनका फ़िज़िकल ओवरव्यू आप लोगों के सामने है। बात कर लेते हैं यार जरा इनकी डिस्प्ले के बारे में। सो, ओप्पो में यहाँ पर आपको पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलती है जबकि वीवो में अभी भी आपको वही वाटर ड्रॉप नोच वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है। पता नहीं ये यार कभी नहीं चेंज करेंगे। और उसके अलावा यहाँ पर मैं बात करूँ स्क्रीन साइज़ की सो ओप्पो में आपको 6.72 इंच के एक फुल एच डी प्लस वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है। एंड जहाँ पर आपको वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। आईपीएस एलसीडी पैनल ये रहने वाला है। 680 निट्स की पीक ब्राइटनेस यहाँ पर आपको मिलने वाली है एंड 60 हर्ट्ज का नॉर्मल रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको मिलने वाला है। वहीं पर बात करें वीवो की सो यहाँ पर आपको स्क्रीन साइज़ थोड़ा सा छोटा देखने को मिलेगा because यहाँ पर आपको 6.64 इंच की फुल एचडी प्लस वाली आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलेगी। 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस होने वाली है एंड उसी के अलावा यहाँ पर ये भी आपको आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले ही आएगी एंड साथ में वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट आ जाएगा एंड 60 हर्ट्ज का नॉर्मल रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। सो डिस्प्ले की अगर मैं बात करूँ सो ओप्पो की डिस्प्ले थोड़ी सी आपको बड़ी देखने को मिलती है साथ में पंच होल भी मिलती है। ब्राइटर डिस्प्ले भी आपको ओप्पो में ही देखने को मिलती है because Oppo में आपको 680 निट्स मिलता है एंड वीवो में 600 निट्स देखने को मिलता है। सो कंटेंट वॉचिंग की भी अगर मैं बात करूँ सो ओप्पो में आपका एक्सपीरियंस ज़्यादा बेटर रहने वाला है डिस्प्ले के मामले में। एंड ड्यूअल स्पीकर की वजह से वैसे भी आपको कंटेंट वॉचिंग में ज़्यादा मजा ओप्पो में ही आएगा। सो डिस्प्ले में यहाँ पर मैं विनर कहूँगा ओप्पो को। आगे आ जाते हैं, बात करते हैं कैमरास की। सो यार कैमरा दोनों में आपको सिमिलर से ही देखने को मिलते हैं। दोनों फोन्स में आपको बैक साइड में ड्यूअल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है एंड मेगापिक्सल काउंट भी यहाँ पर आपको सेम ही देखने को मिलेगा। ओप्पो में 50 megapixel plus 2 megapixel portrait mode के लिए एंड वीवो में भी सेम है 50 megapixel main camera and 2 megapixel यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट मोड देखने को मिल जाएगा। ओप्पो में आपको फ्रंट साइड पर यहाँ पर पंच होल कैमरा देखने को मिलेगा 8 मेगापिक्सल का एंड वीवो में भी आपको फ्रंट साइड पर 8 मेगापिक्सल का वाटर ड्रॉप वाला कैमरा देखने को मिल जाएगा। वीडियोस भी दोनों फोन्स में आपको सेम ही देखने को मिल जाएँगी। 1080p पर 30 FPS, 720 पर भी 30 FPS and same as front camera में भी 1080p पर 30 FPS and 720 पर 30 FPS दोनों फोन्स में आपको सिमिलर देखने को मिल जाएँगे। किसी में भी 60 FPS का ऑप्शन आपको नहीं मिलने वाला। अपर्चर वैल्यू भी यार सबकी सेम ही रहने वाली है। 50 मेगापिक्सल अपर्चर वैल्यू f1.8 के साथ एंड 2.4 यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 2 मेगापिक्सल के लिए एंड फ्रंट कैमरा में आपको f2.0 देखने को मिल जाएगा। दोनों फोन्स में अपर्चर वैल्यू भी सेम रहने वाली है एंड दोनों फोन के कैमराज नो डाउट काफी अच्छे होते हैं। सो कैमराज को मैं यहाँ पर सिमिलर ही जज करूँगा because दोनों के कैमराज अच्छे आपको देखने को मिल जाते हैं, ज़्यादा कोई दिक्कत परेशानी है, दोनों ही आपको गोरा कर देते हैं, ठीक है। आगे आ जाते हैं, बात करते हैं जरा बैटरी एंड चार्जिंग के बारे में। सो बैटरी बैकअप तो आपको दोनों फोन्स में सिमिलर ही देखने को मिलेगा 5000 mAh का, बट चार्जिंग स्पीड में यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिल जाता है because Oppo में आपको मिलता है वूक चार्जर 33 what वाला और वीवो में यहाँ पर आपको देखने को मिलता है इनका फ्लैश चार्जर 44 what वाला। सो वीवो में यहाँ पर आपको 11 वॉट की चार्जिंग ज़्यादा फास्ट देखने को मिलती है। सो यहाँ पर चार्जिंग के मामले में अपर हैंड जाएगा वीवो की तरफ। आगे आ जाते हैं, बात कर लेते हैं प्रोसेसर की। सो प्रोसेसर दोनों फोन में सिमिलर ही होने वाला है एंड मैं दोनों के प्रोसेसर से खुश नहीं हूं because guys यहां पर आपको देखने को मिलने वाला है मीडियाटेक हीलियो G85 वाला प्रोसेसर।
पंद्रह हज़ार की रेंज में आज की डेट में जी एट्टी फाइव कहाँ से स्टैंड करता है? पहले तो मुझे ये बताओ तुम दोनों यार।
हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।
ट्वेल्व एन एम की फैब्रिकेशन के ऊपर प्रोसेसर बेस्ड है। 2.0 गीगाहर्ट्ज की पीक क्लॉक स्पीड देखने को यहाँ पर आपको मिल जाएगी। ऑक्टा कोर प्रोसेसर है गेमिंग एंड ग्राफिक को संभालने के लिए। आम माली G52 MC2 वाला यहाँ पर आपको जीपीयू देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको अच्छी गेम करवाएगा। हाँ ये Subway Surfer Temple Run Candy Crush ये आप अच्छे से खेल सकते हो। बाकी पबजी वगैरह खेल सकते हो, बट पंद्रह हज़ार वाली फील नहीं आएगी। लगेगा नहीं कि पंद्रह हज़ार वाले फ़ोन में खेल रहे हैं। सो यहाँ पर ये हल्की सी यार परफॉर्मेंस को लेकर ज़रूर से दिक्कत आपको आने वाली है। बाकी ओप्पो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एंड्रॉइड 13 के ऊपर। सेम आपको वीवो भी एंड्रॉइड 13 के ऊपर देखने को मिल जाएगा, बट ओप्पो में आपको मिलता है इनका कलर ओएस 13.1 एंड वीवो में आपको मिलेगा फन टच ओएस 13। और ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूं तो मैंने दोनों फोन्स यूज किए हुए हैं, करंटली मैं ओप्पो एंड वीवो यूज कर भी रहा हूं। तो यार मेरा बेटर एक्सपीरियंस ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ ओप्पो में रहा है। क्यों? कस्टमाइजेशन के काफी सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। उसके अलावा फॉन्ट्स वगैरह भी हम इसमें इजीली चेंज कर सकते हैं, बट वीवो में एज सच इतने ज़्यादा ऑप्शंस नहीं हैं। फॉन्ट तो मुझे फ्री वाला कोई भी देखने को नहीं मिला, सारे फॉन्ट पेड ही मिले हैं। सो यार ऑपरेटिंग सिस्टम I guess यहाँ पर हमें ओप्पो का थोड़ा सा ज़्यादा बेटर एंड ज़्यादा मतलब के फंक्शन के साथ देखने को मिलता है। वेरिएंट की बात करेगा इसको दोनों में ही सिंगल सिंगल वेरिएंट लॉन्च किया गया है। दोनों फोन्स में ही आपको छह जीबी रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी इंटरनल मेमोरी वाले फोन देखने को मिल जाएंगे एंड दोनों ही फोन्स में आप वन टीबी तक इंटरनल मेमोरी को भी इंक्रीज कर सकते हो। बट यहां पर आपको जो एक्सपेंडेड रैम का ऑप्शन मिलता है दोनों में ही छह छह जीबी का मिलता है। बट ओप्पो में क्या है कि आप दो जीबी, चार जीबी, छह जीबी अपनी मर्जी से एक्सपेंड कर सकते हो। बट वीवो में यहां पर आपको छह जीबी एक्सपेंडेबल है तो आपको छह की छह ही एक्सपेंड करनी पड़ेगी। एंड जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि जब हम अपनी ये रैम को एक्सपेंड करते हैं तो वो इंटरनल मेमोरी में से ही जीबी निकाल के उसे रैम में कन्वर्ट करता है, जिसे बाद में वापस भी करना होता है। सो यार अगर आपके पास उतनी इंटरनल मेमोरी होगी तभी आप उसे आगे कन्वर्ट कर पाओगे। सो, ऐसे में वीवो में तो आपको छह जीबी रखनी ही पड़ेगी उसे कन्वर्ट करने के लिए। एक्चुअली उससे ज़्यादा ही रखनी पड़ती है, छह जीबी वो ऐसे कन्वर्ट करेगा भी नहीं। छह जीबी चाहिए सो उससे आपको ज़्यादा ही रखनी पड़ती है। बट ओप्पो में आप दो जीबी भी एक्सपेंड कर सकते हो, चार भी कर सकते हो, छह भी कर सकते हो। सो ये मुझे एक ऑप्शन ओप्पो में ज़्यादा बेटर लगा है यहाँ पर। उसके अलावा वेट एंड थिकनेस आपको दोनों फोन्स में सिमिलर सी ही देखने को मिलती है, यानी कि ओप्पो में यहाँ पर आपको 7.9 mm की थिकनेस देखने को मिल जाएगी एंड 192 ग्राम्स का वेट देखने को मिल जाएगा। वहीं पर अगर मैं बात करूं वीवो की, सो 8.07 mm की थिकनेस वहां पर है एंड 190 ग्राम का वेट आपको वीवो में देखने को मिल जाता है। सो ज्यादा डिफरेंस नहीं है, मतलब कि सिमिलर सा ही आपको हैंड फील दोनों में देखने को मिल जाएगा। इन दोनों फोन्स में आपको कलर्स भी दो दो देखने को मिल जाते हैं। ओप्पो में आपको मिलता है dazzling green and glowing black, वहीं पर आपको वीवो में देखने को मिलता है garden green and burgundy black, यानी कि green and black and green and black दोनों आपको दोनों फोन्स में देखने को कलर मिल जाते हैं।
बात कर लेते हैं यार अब इन दोनों में से लेना कौन सा चाहिए। सो चलो काउंट करते हैं। सबसे पहले डिज़ाइन की बात करूं तो वीवो को यहाँ पर स्टार मिलेगा। बात करें डिस्प्ले की, सो मैं यहाँ पर ओप्पो के साथ जाना चाहूँगा। बात कर लेते हैं इस कैमरास की, तो दोनों को ही पॉइंट मिलते हैं। बात करें अगर बैटरी एंड चार्जिंग की, बैटरी दोनों की सेम है, बट चार्जिंग में यहाँ पर पॉइंट आपका चला जाएगा वीवो के पास। और अगर मैं बात करूं यहाँ पर इनके मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस की, सो उस साइड पे मैं ओप्पो की तरफ जाना चाहूँगा, बिकॉज यार अगर आपको देखो यहाँ पर चार्जिंग नो डाउट आपको बड़ी मिल रही है, 11 वॉट का डिफरेंस बड़ा डिफरेंस होता है, बट उसके साथ में जो ओप्पो में चीज़ें मिल रही हैं हम उन्हें भी इग्नोर नहीं कर सकते, बिकॉज वहाँ पर हमें ड्यूअल स्पीकर देखने को मिल जाता है, कस्टमाइजेशन के ऑप्शन ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं, रैम एक्सपेंशन उसमें हमें ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाती है। सो काफ़ी तरह की चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पर हमें पंच होल डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है, वीवो में अभी भी वाटर ड्रॉप आ रही है। सो वो आप लोगों की मतलब अपनी पसंद है कि आपको कौन सी पसंद है, वाटर ड्रॉप या punch hole, but most of the time trend को भी देखते हुए पंच होल ज़्यादा डिमांड में है। सो, यहाँ पर अगर हमें एक चीज़ ज़्यादा उससे ऊपर की मिल रही है, सो यहाँ पर हमें चार पांच चीज़ें छोटी छोटी वाली ही उससे ऊपर की देखने को मिल जाती हैं। सो उन्हें भी हम यार ऐसे इग्नोर नहीं कर सकते। सो यहाँ पर यार मतलब कि काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट हो गई है। और अगर मुझसे पूछा जाता बीइंग ऑनेस्ट, मैं यहाँ पर यार ओप्पो की तरफ जाना चाहूँगा, बट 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 अगर आपकी कोई मजबूरी नहीं है तो मैं चाहूँगा कि आप इन दोनों फ़ोन्स को इग्नोर करो और एक तीसरे फ़ोन की तरफ चले जाओ, ठीक है, क्योंकि ये दोनों फ़ोन्स पंद्रह हज़ार की रेंज में लेने वाले नहीं हैं। जो प्रोसेसर भी है आठ नौ दस हज़ार तक भी एक्सेप्ट कर लेंगे यार, बट पंद्रह हज़ार बहुत ज़्यादा हाई प्राइस हो जाता है जी एटी फाइव के लिए। सो आज की डेट में वो कंसीडर नहीं किया जा सकता। एटलीस्ट यार पंद्रह हज़ार अगर कस्टमर परचेज कर रहा है कोई फ़ोन पंद्रह हज़ार की रेंज में, तो फाइव जी ज़रूर से होना चाहिए। मैं आपको भी यही सजेस्ट करूँगा। स्पेसिफिकेशन अगर आपको ऐसी सिमिलर सी देखने को मिलती हैं एंड एक four G and five G है, सो यार हज़ार रुपये चाहे ज़्यादा खर्च कर लेना, but you should go with five G now, ठीक है, क्योंकि फाइव जी जियो का ऑलरेडी फ्री में चल रहा है काफ़ी स्टेट्स में, काफ़ी सिटीज़ में, आपकी सिटी एंड स्टेट में भी जल्दी आ जाएगा। सो आई थिंक आप लोगों को फाइव जी की साइड जाना चाहिए। ज़्यादा दूर भी क्यों जाना, वीवो का ही देख लो आप, टी टू एक्स मॉडल यार इन्होंने लॉन्च तो कर दिया, बट स्टॉक की इतनी दिक्कत है ऑफलाइन मार्केट में भी, एंड फिर भी चलो आपको मिल जाएगा ऑनलाइन तो वैसे ही अवेलेबल है ही, ऑफलाइन में भी देखने को मिल जाएगा। तेरह हज़ार रुपये में फाइव जी स्मार्टफोन वीवो खुद दे रहा है, और दूसरी साइड पंद्रह हज़ार में आपको एक फोर जी स्मार्टफोन दे रहा है इस प्रोसेसर के साथ में। सो, वीवो को ही इन चीज़ों के जवाब देने पड़ेंगे। वहां पर आपको चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी मिलता है तेरह हज़ार का, एंड सोलह सत्रह हज़ार में आपको छः एक सौ अट्ठाईस देखने को मिल जाता है टी टू एक्स वाला। सो आई थिंक वो इससे ज़्यादा बेटर ऑप्शन आपके लिए है। सो यार मैं आपको यही आ, मतलब कहना चाहूँगा कि अगर आप लोगों के पास कोई तीसरा ऑप्शन और भी मिलता है, कोई मजबूरी नहीं है, तो यार इन दोनों फ़ोन्स के ऊपर पैसे इन्वेस्ट करने का कोई फ़ायदा नहीं है। आप किसी तीसरे फ़ोन की तरफ जाना, आपको ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस एंड ज़्यादा बेटर स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएगी।
बाकी आप लोगों के इन दोनों फोन्स के बारे में क्या राय है, आप मुझे ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Same specification same pricing confusion तो काफ़ी ज़्यादा है बट I think के कुछ तो कंफ्यूजन मैंने आप लोगों की दूर की होगी। और अगर यार मेरी कोई भी बात आपको वैलिड लगी हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। वीडियो को यार आगे अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना एंड खुद भी यार रेगुलरली वीडियोस देखते रहा करो एंड रेगुलरली मैं भी कोशिश करूंगा वीडियोस बनाता रहूं। बाकी इंस्टाग्राम पर हम मिलते रहेंगे, जरूर से आगे वहां पर भी आप फॉलो कर सकते हो। एंड यार मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली किसी और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।